आरे यार तुम्हारी राइटिंग तो बहुत खराब है इतनी खराब राइटिंग तो किसी की नहीं होती क्या आपको भी ये सब सुनने को मिलता है तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट होने वाला है और ये वीडियो पूरा देखने के बाद तो हम चाहे कितने भी अच्छी क्यों नहों पढ़ने में पर अगर हमारी राइटिंग खराब होती है तो लोग हमें बेवकुफ समझने लगते हैं यहां तक कि एक्जामस और टेस्ट में बहुत सही अंसर लिखने के बाद भी हमारे मार्क्स कट चाते हैं वो भी सिर्फ रा सब्सक्राइब करके नॉटिफिकेशन वेल को प्रेस कर दीजिए ताकि हम आपको इसी तरह की इंट्रेस्टिंग टिप्स देते रहें तो चलिए जानते हैं वो टिप्स के वारे में जिससे हमारी राइटिंग बहुत ज़्यादा सही होने वाली है तो चलो अपने आप से य ज्यादा उपर से नहीं पकड़ना है आप अपने पेन को उस जगह से पकड़ो जहां से आपके फिंगर का पूरा कंट्रोल पेन पे हो नंबर टू आप अभी तक तो फास्ट लिखते थे लेकिन इस पेज पे आपको वर्ट्स का एक एक लेटर को स्लोली स्लोली लिखना है नंबर थ्री आप जब इस पेज पे लिखोगे तो ये नोटिस करना है कि आपके कौन से लेटर अच्छे नहीं है उस लेटर को थोड़ा इंप्रूब करना है और कोसिस करना है कि उसको आप बहुत सुन्दर तरीके से लिखो 4. आप जब ही लिखोगे तो लिखते वक्त ये ध्यान में रखना है कि आपका word का size ना ज्यादा बड़ा हो ना ज्यादा छोटा और दो words के बीच का distance भी ना ज्यादा हो और ना कम 5. आपको ऐसा pen बिल्कुल यूज नहीं करना है जिस pen से आप comfortable नहों आप स्टार्टिंग में कोसिस करो कि एक ही तरह का pen या pencil से लिखो दोस्तो जब आप ये 5 चीज़े continue follow करोगे तो आपको best handwriting देखने को जरूर मिलेगी तो अगर आप आज से ये लिखना शुरू करने वाले ह तो अब ही comment कर दो और जब आपकी writing अच्छी हो जाए तब आकर इस video पे comment के जरीए हमें जरूर बताना कि आपकी writing में improvement देखने को मिली है या नहीं अगर आपको ये video थोड़ी भी informative लगी है तो इस video को like और हमारे channel को subscribe कर दीजिए और ये video अपने उन दोस्तों को जरूर भेजिए जिनकी handwriting अच्छी नहीं है और वो अपने handwriting को improve करना चाहते हैं